हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा आप bajaj auto finance की मदद से टू व्हीलर थ्री व्हीलर किस तरह से ले सकते हैं। तो अगर आपको जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं अपना हमारा चैनल। तो आइए शुरू करेंगे। फ्रेंड्स, आपको इस वेबसाइट के अंदर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। वहाँ पर क्लिक करने के बाद तुरंत आप इस वेबसाइट के अंदर आ जाओगे। उसके बाद आपको टू व्हीलर चाहिए तो टू व्हीलर पर क्लिक करो, थ्री व्हीलर चाहिए तो थ्री व्हीलर पर यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। चलो मैं टू व्हीलर पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, सारी इन्फॉर्मेशन है छोटी मोटी वो डाल देना है। email Id, आपका मोबाइल नंबर। उसके बाद आता है बाइक मॉडल, जो भी बाइक चाहिए आप वहाँ पर डाल सकते हो। चलो मैं यहाँ पर केटीएम पर सिलेक्ट कर देता हूँ। जो भी मॉडल चाहिए आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद डीलर के ऑप्शन में जाने के बाद जो भी आपके नज़दीक डीलर है वही यहाँ पर दिखाई देगा। आप दूसरे सिटी का डीलर यहाँ पर नहीं दिखाई देगा। जिस सिटी के अंदर रहते हो, जिस आपका जो एड्रेस है करंट एड्रेस, उसी एड्रेस के आजू बाजू में जो भी होगा बाइक शोरूम वही यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद क्लिक करो जो भी चाहिए आपको डीलर उसके ऊपर। उसके बाद आपको जो सिक्योरिटी कैप्चा कोड है वो डालना पड़ेगा यहाँ से। जो भी होगा कोड वो सेम टू सेम यहाँ पर डाल दो और सबमिट पर क्लिक कर दो। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। जो भी मोबाइल नंबर डाला है उसके ऊपर ओटीपी आ जाएगा और उसके बाद कंफर्म होने के बाद आपका अकाउंट ऐसे ओपन हो जाएगा। वहाँ पर सबसे पहले बताएंगे कि आप लोन के लिए एलिजिबल है कि नहीं। तुरंत आपको वो लोग बाइक प्रोवाइड नहीं करते। सबसे पहले वो लोग आपको आपका सिबिल स्कोर चेक करेंगे और देखेंगे कि आप लोन ले सकते हैं कि नहीं। ये सब प्रोसीजर आप चार या पाँच मिनट के अंदर ही हो जाएगा। चार पाँच मिनट के अंदर ही आपको पता चल जाएगा कि आप बाइक ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। जो भी लोन का अप्रूवल है वो तुरंत आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे जाना है और आइडेंटिटी टाइप पे अगर आपके पास पैन कार्ड होगा, जो भी आपके पास लाइसेंस डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पर सिलेक्ट करो। चलो मेरे पास पैन कार्ड है और उसके बाद मैं पैन कार्ड का नंबर डाल देता हूँ यहाँ से। आप लोगों के पास पैन कार्ड होगा ही, अगर पैन कार्ड है तो पैन कार्ड नंबर डाल दो। याद रखो, अगर आपको bajaj auto finance चाहिए तो आपका जो उम्र है, जो एज है ट्वेंटी वन से ज़्यादा होना चाहिए, ट्वेंटी वन या उससे ज़्यादा होना चाहिए। आपके पास बिजनेस, बिजनेस है तो बिजनेस चाहिए, या आप कहीं पर भी काम करो कंपनी में चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर सैलरी सेफ एम्प्लॉय एग्री, चलो मैं एग्री डाल देता हूँ यहाँ से, मतलब खेती बीती कुछ भी। उसके बाद चेक माई एलिजिबिलिटी पर क्लिक करना होगा यहाँ से। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि calculate loan eligibility get approval in just five minute, मतलब आप पाँच मिनट के अंदर जान सकोगे कि आपको लोन कितने तक मिलने वाला है। और और उन्होंने मुझे बताया कि congratulation Rahul Bambale, you are eligible for maximum loan of rupees for maximum tenure thirty six month. तीन साल के लिए टेन्योर मुझे मिल जाएगा और लोन भी मुझे यहाँ से अप्लाई हो रहा है। फ्रेंड्स, इसके अंदर आपको तुरंत लोन पास हो जाता है क्योंकि आप बाइक ले रहे हो, ऑटो रिक्शा ले रहे हो। अगर आपने लोन नहीं भरा तो लोग घर पे आकर उठा लेंगे, इसलिए वो सबको यहाँ से लोन प्रोवाइड करेंगे क्योंकि उन लोग को फ़ायदा है।
जब भी आप बाइक लोगे, अगर आप हर महीने ई एम आई नहीं भरते हो, दस बारह ई एम आई पेंडिंग रह जाता है, तो कंपनी वाले आकर बाइक उठा लेते, वो लेके जाते अपने साथ, और वो वहाँ पर कुछ भी बेच भी देते लोगों को, दूसरे लोगों को। तो यहाँ पर उनका ज़्यादा नुकसान नहीं होता, इसलिए वो लोगों ने इसलिए वो लोग तुरंत ही आपको लोन प्रोवाइड करते हैं। आपके पास सैलरी नहीं आती होगी फिर भी लोग आपको लोन प्रोवाइड करेंगे। उसके लिए आपको सिर्फ नज़दीकी जो डीलर है उसके पास जाना होगा, वो कुछ ना कुछ जुगाड़ कर कर आपको लोन करके देगा। यहाँ पर टेन्योर डाल दो, सब कुछ यहाँ पर डाल दो। उसके बाद यहाँ पर रेसिडेंट टाइप, मतलब आप कहाँ पर रहते हो, आपका फैमिली घर है कौन सा भी हो, सब इंफॉर्मेशन डाल दो, सब इजी है फ्रेंड्स यहाँ पर। उसके बाद प्रोसीड फॉर लोन अप्रूवल डाल दो। मुझे कौन सी भी बाइक नहीं लेनी इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये स्टेप करने के बाद तुरंत ही आपको पाँच मिनट के अंदर मैसेज आ जाएगा कि आपका जो लोन अप्रूवल हुआ है कि नहीं। लोन अगर अप्रूव हुआ तो आपको अप्रूवल लेटर मिल जाएगा। अप्रूवल लेटर मिलने के बाद जो भी डीलर आपने सेलेक्ट किया था नज़दीकी, उसके पास अप्रूवल लेटर जाकर उसको दिखाना है। फिर वो जो भी वो पैसा रहेगा बजाज वाले तुरंत ही वो उसके अकाउंट में डाल देंगे, जो डीलर के अकाउंट में, और डीलर आपको बाइक दे देगा। और जो भी हर महीने का ई एम आई है वो आपके बैंक से कट हो जाएगा। जो भी ई एम आई का प्रोसीजर है वो सब आपको डीलर ही बता देगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं, डीलर ही सब करके लेगा। सिर्फ यहाँ से आपको अप्रूवल लेटर मिल जाएगा लोन का, बजाज दे, दे देगा आपको, वो जो लेटर है वो आपको डीलर के पास दिखाना है। उसके बाद डीलर के पास आपको Aadhaar card, PAN card, cancel cheque, passbook, light bill, सारे सारे जो आपके पास डॉक्यूमेंट है आपके के वाई सी लेके जाना है, ताकि जो भी ई एम आई रहेगा वो आपके बैंक से चला जाए। ये सब कुछ आपको डीलर करेगी। अगर मान लो bajaj finance यहाँ से अप्रूवल नहीं मिलता आपको, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, आप सीधा डीलर के पास जाओ, डीलर आपको कुछ ना कुछ जुगाड़ करके देगा ही, क्योंकि आप कहीं पर भी जाओगे तो वहाँ से आप खाली हाथ नहीं आओगे। अगर बजाज के ऊपर नहीं होगा तो दूसरे फाइनेंस के ऊपर आपको करके देगा, लेकिन करके देगा। तो आपको बाइक चाहिए तो आप जा सकते हो वहाँ पर, डीलर से कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ से सिर्फ आपको अप्रूवल लेटर मिलेगा। प्रोसीड फॉर लोन अप्रूवल करने के बाद अप्रूवल लेटर आ जाएगा, वो डाउनलोड करना है और आपके डीलर को दिखाना है। तो डीलर आगे की प्रोसीजर करेगा, जो भी डॉक्यूमेंट लगेंगे वो डीलर आपको बता देगा। तो इसके अंदर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो नीचे कमेंट जरूर करना, मैं आपके कमेंट का तुरंत ही रिप्लाई दे दूंगा। लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।